एक कीड़ा होने के बावजूद मेंटीस बहुत खतरनाख होता है ये अपने से दो गुणा बड़े शिकार को भी शिकार कर सकता है साप, बिच्छू, चूहा, इसके खतरनाख पंजो से कोई नहीं बच्छा साप तो बहुत खतरनाख होता है लेकिन Mantis साब को भी अटाक करता है यह अपने पंजो से साब को जकर लेता है तब साब भी उसको जकरने की कोशिश करता है लेकिन तब Mantis साब को जिन्दा रहते हुए ही खाना स्टार्ट कर देता है साब को इससे बहुत दर्द होता है और Mantis इससे बहुत आसानी से साप को दो हिस्सों में काट डालता है और वो भी बहुत खतरनाक तरीके से तो कैसा लगा लिखे चैट सेक्षन में और हापी सपोर